बीसीसीआई ने बांग्लादेश और न्यूजीलैंड टूर के लिए भारतीय टीम की घोषणा कर दी है और इस घोषणा से किसी को खुशी मिली है तो किसी का गम छलका है। कांटों की राह पर चलकर जहां कुलदीप सेन जैसे उभरते सितारे को टीम में जगह मिली है, वहीं सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में अपने बल्ले से कहर बरपाने वाले PrithviShaw को नजरअंदाज किया गया है, जिससे उनका दर्द सोशल मीडिया पर छलका और उन्होंने इस मुश्किल वक्त में साईं बाबा को याद करते हुए कई पोस्ट किए। PrithviShaw ने साईं बाबा की तस्वीर शेयर करते हुए हाथ जोड़कर इमोजी के साथ लिखा, आशा है साईं बाबा आप सब कुछ देख रहे होंगे। अब फैंस उनकी इस पोस्ट को टीम में ना चुने जाने से जोड़ रहे हैं। PrithviShaw ने भारतीय टीम की तरफ से तीनों ही फॉर्मेट में Cricket खेला है। उन्होंने भारत के लिए पांच टेस्ट मैचों में तीन सौ उनतालीस रन, छह वनडे मैचों में एक सौ नवासी रन बनाए हैं। वहीं एकमात्र टी ट्वेंटी मैच में वो अपना खाता तक नहीं खोल पाए थे। इसके अलावा वो आईपीएल में दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से खेलते हैं। उन्होंने तिरसठ आईपीएल मैचों में एक हजार पाँच सौ अठहत्तर रन बनाए हैं। खराब फॉर्म की वजह से उन्हें TeamIndia से बाहर होना पड़ा था, लेकिन अब अच्छा प्रदर्शन करने के बावजूद टीम में सिलेक्शन ना होने पर उदास होना लाजमी है। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि PrithviShaw कब सेलेक्टर्स की नजरों में चढ़ते हैं और कब उन्हें टीम में जगह मिलती है। आपको क्या लगता है, PrithviShaw को टीम में जगह मिलनी चाहिए थी या फिर उन्हें सेलेक्टर्स ने नजरअंदाज करके सही किया? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और Cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।